नमस्कार दोस्तों, कैसे आप सब। तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं ldrsuperwiser यानी आंगनवाड़ी सुपरवाइजर का पेपर जो कंडक्ट करवाया गया था 2020 में। तो मैं आपको बता दूं कि इसमें टोटल मिला के 170 क्वेश्चन पूछे गए थे। तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे 170 क्वेश्चन को, ठीक है। तो आप सभी मेरे साथ इस वीडियो में अंत तक बने रहें और जो इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को, को भी दबा लें ताकि आपके पास हर एक अपडेट मेरी टाइम टू टाइम पहुंचती रहे, ठीक है। तो बात करें ldrsuperwiser पेपर की, इसमें 170 क्वेश्चन पूछे गए थे और टोटल मिला के समय अवधि रखी गई थी 2 घंटे। 2 घंटे में आपने सॉल्व करने थे 170 क्वेश्चन। एक क्वेश्चन आपका था हाफ मार्क्स का, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। पहला प्रश्न है कि प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना का प्रारंभ किस वर्ष किया गया था? तो दोस्तों इसकी शुरुआत की गई थी 1 जनवरी 2017 को, यानी कि 1 जनवरी 2017 को प्रधानमंत्री जो मातृ वंदना स्कीम है उसकी शुरुआत की गई थी, ठीक है। नेक्स्ट, ICDS केस जो है उसमें केस का शाब्दिक अर्थ क्या है, यानी कि ICDS में जो केस है उसकी फुल फॉर्म क्या है। तो केस की फुल फॉर्म है कॉमन एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, यानी ऑप्शन नंबर ए आपके पास सही उत्तर रहेगा। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन है कि वर्ष 2019 में मातृ वंदना सप्ताह कब से कब तक मनाया गया था? तो 2019 की बात है जब मातृ वंदना सप्ताह मनाया गया था तो यह मनाया गया था दोस्तों 2 जनवरी से लेकर 8 जनवरी तक, यानी ऑप्शन नंबर ए आपके पास सही उत्तर है। नेक्स्ट, अब बात करते हैं करंट अफेयर के कुछ क्वेश्चन की जो हिमाचल से रिलेटेड है, ठीक है। तो हिमाचल प्रदेश को पूरे देश में प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना लागू करने हेतु दूसरा स्थान प्राप्त होता, ठीक है। यानी कि जो पूरे देश में प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना लागू की गई थी उसमें हिमाचल प्रदेश को द्वितीय स्थान प्राप्त होता, ठीक है। तो इस दौरान क्या हो गया था कि हिमाचल प्रदेश का एक ऐसा जिला था, ठीक है, 12 जिलों में से हिमाचल प्रदेश का एक ऐसा जिला था जिसे राष्ट्रीय स्तर पर द्वितीय स्थान प्राप्त होता, यानी कि दूसरा स्थान प्राप्त होता राष्ट्रीय स्तर पर, यानी कि हिमाचल प्रदेश में राष्ट्रीय स्तर पर दूसरा स्थान प्राप्त हुआ था इस स्कीम को लागू करने के लिए, तो वो जिला था district Una. Option number C आपके पास सही उत्तर है। नेक्स्ट, अगला प्रश्न है कि स्पेशल न्यूबॉर्न केयर यूनिट यानी कि SNBCU में कितने आयु या दिन के बच्चे को स्वास्थ्य लाभ हेतु रखा जाता है? तो उसमें रखा जाता है 28 दिन तक के बच्चे को, यानी कि आपका एक special newborn care unit होता है, ठीक है, तो उसमें एक बच्चे को रखा जाता है, यानी जो बच्चा 28 दिन का होता है, यानी कि एक महीने से थोड़ा कम होता है, महीने का महीने का लगभग होना चाहिए, महीने से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो अगर कोई बच्चा एक महीने से कम है, ठीक है, उसकी आयु एक महीने से कम है, उसको रखा जाता है special newborn care unit में, ठीक है। नेक्स्ट, माँ का जो पीला गाढ़ा दूध होता है उसको किस नाम से जाने जाते हैं? तो उसे कहते हैं कोलोस्ट्रम, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपके पास सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन, प्रसव के बाद यानी कि डिलीवरी के बाद कितने दिनों में जो माँ का दूध पीले से सफ़ेद हो जाता है? तो दोस्तों डिलीवरी के बाद माँ का जो दूध होता है वो तीन दिन में सफ़ेद हो जाता है, ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर ए आपके पास सही उत्तर है। नेक्स्ट आठवां प्रश्न है कि चंडीगढ़ का चमत्कार नाम से जाने जाने वाली 103 वर्षीय सबसे बुजुर्ग जो धावक थी, जिन्हें 8 मार्च 2020 को महिला दिवस के दौरान भारत के राष्ट्रपति के द्वारा सम्मानित किया गया था, उनका नाम क्या था? तो दोस्तों उनका नाम था सरदारनी मानकौर, यानी ऑप्शन नंबर बी आपके पास सही उत्तर रहेगा। नेक्स्ट, हर साल राष्ट्रीय कृमि मुक्ति दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि 10 फरवरी और 10 अगस्त को मनाया जाता है राष्ट्रीय कृमि मुक्ति दिवस। अगला प्रश्न है कि किस आयु वर्ग के बच्चे को राष्ट्रीय कृमि मुक्ति दिवस के दौरान दवाई दी जाती है? तो इसमें दवाई दी जाती है एक साल से लेकर 19 साल तक के बच्चे को, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी आपके पास सही उत्तर है। अगला प्रश्न है कि आईएलए के कितने मॉड्यूल हैं? ठीक है, तो आईएलए के मॉड्यूल है ऑप्शन नंबर सी यानी कि 21, टोटल मिला के इसके मॉड्यूल है 21, 21, ठीक, इसको आपने याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 12, नवजात शिशु के प्रथम शौच यानी कि जो टट्टी करता है बच्चा, ठीक है, टॉयलेट करता है, तो उसे क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं मेकोनियम, ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपके पास सही उत्तर है मेकोनियम, यानी कि जब कोई नवजात बच्चा, नया जन्मा बच्चा पहली बार शौच करता है, टॉयलेट करता है, ठीक है, तो उसे जिस नाम से जाना जाता है उसे कहते हैं मेकोनियम, ठीक। नेक्स्ट, कौन से अधिनियम के अंतर्गत प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना देश के सभी जिलों में लागू की गई थी? तो क्वेश्चन नंबर जो तेरह है इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि national food security and safety act 2013 के अंतर्गत पूरे देश में प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना को सभी जिलों में लागू किया गया था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चौदह, सशक्त महिला योजना के अंतर्गत सशक्त महिला केंद्र किस स्तर पर स्थापित किए गए थे? तो इनको स्थापित किया गया था मुख्यतः पंचायती स्तर पर, यानी कि ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन जो योजना है उसका क्या उस अभिप्राय है? तो उसका अर्थ है पेंशन योजना, ठीक है।
पेंशन योजना यानी कि जिसको एक अन्य नाम दिया गया है प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना। नेक्स्ट, हिमाचल प्रदेश सरकार के सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव कौन है? ये करंट अफेयर का क्वेश्चन है। तो उसके मास, इसके जो मास मुख्य सचिव है तो वो है दोस्तों निशा सिंह, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपके पास सही उत्तर है। निशा सिंह हिमाचल प्रदेश सरकार के जो सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव है। ये 2020 की बात है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सतारह, पोषण अभियान के अंतर्गत छह माह यानी कि छह महीने से लेकर 59 माह के बच्चे को, ठीक है, बच्चे में जो अनीमिया प्रति वर्ष कितना कम कर लाना होता है, करना होता है, ठीक है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, तीन प्रतिशत प्रति वर्ष कम करना होता है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर अठारह, बलात्कार यानी कि रेप से पीड़ित महिलाओं को आर्थिक सहायता कौन से विभाग देती है, ठीक है। ऐसी कौन सी सोसाइटी बनी है जिसमें किसी महिला या लेडी, महिला के साथ या किसी लड़की के साथ बलात्कार होता है तो उनको आर्थिक सहायता दी जाती है। तो उस संस्था का नाम है जिला विधिक सेवा प्राधिकरण, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपके पास सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, हमारे देश की महिला एवं बाल, बाल विकास मंत्री कौन है? ये भी आपके पास करंट अफेयर का क्वेश्चन है। तो स्मृति ईरानी, 2020 की बात है कि स्मृति ईरानी भारत की महिला एवं बाल विकास मंत्री थी, ठीक है। तो अब जाके आपने चेक करना है कि अभी कौन है, चेंज हुआ है कि यही है, ठीक है। नेक्स्ट, पत्नी के प्रसव यानी कि पत्नी की जो डिलीवरी के दौरान कितने दिनों का जो पितृ अवकाश दिया जाता है, यानी, यानी कोई जेंट्स है, ठीक है, उनके जो वाइफ की डिलीवरी होने वाली है और वो ड्यूटी करते हैं, ठीक है, जो उनके पति है हस्बैंड ड्यूटी करते हैं तो उनको कितना छुट्टी, कितने दिन की छुट्टी दी जाती है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि कुल पंद्रह दिन की छुट्टी, ठीक है। याद रखना है कि यदि किसी लेडीज़ की डिलीवरी होने वाली और उनका पति जॉब करते हैं तो उनको सिर्फ अवकाश दिया जाता है पंद्रह दिन का। नेक्स्ट, बाल संरक्षण योजना के अंतर्गत ग्राम स्तरीय बाल संरक्षण समिति का अध्यक्ष कौन होता है? तो इसके जो अध्यक्ष होते हैं वो होते हैं प्रधान, जो ग्राम पंचायत के होते हैं वो पे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, महिलाओं के प्रसव होने के कितने दिनों के अंदर मृत्यु होने पर महिला को मृत्यु मातृ मृत्यु दर में शामिल किया जाता है? यानी कि कोई महिला है, डिलीवरी होगी, ठीक है, और डिलीवरी के कुछ दिनों बाद उनकी मौत हो जाती है किसी कारणवश, ठीक है, तो उस महिला को जो मातृ मृत्यु दर है, एम एम आर है, उसमें शामिल कितने दिनों के अंदर किया जाता है? एक स्कीम है, ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए है, बयालीस दिनों के अंदर उनको जो मातृ मृत्यु दर है उसमें शामिल किया जाता है, ठीक है। यानी बयालीस दिनों के अंदर यदि किसी महिलाओं की प्रसव के बाद मृत्यु आती है तो उनको एम एम आर में शामिल किया जाता है, ठीक।
Next question number twenty three, foster care योजना के अंतर्गत सरकार के द्वारा पात्र बच्चों के नाम पर तीन सौ रुपये की राशि प्रति वर्ष, सॉरी प्रति माह अठारह वर्ष की आयु पूर्ण होने तक जमा करवाई जाती है। यानी एक योजना है फोस्टर केयर योजना, ठीक है। इसके अंतर्गत सरकार को द्वारा क्या किया गया है कि जो पात्र बच्चे हैं उनके नाम पर तीन सौ रुपये हर माह अठारह वर्ष की आयु हो पूरे होने तक जमा करवाए जाते हैं, ठीक। जब तक बच्चा अठारह साल का ना हो तब तक हर महीने तीन सौ रुपये जमा करवाए जाते हैं फोस्टर केयर योजना के अंतर्गत। और उनकी देखभाल करने के लिए अभिभावकों यानी कि माता पिताओं को कितनी राशि प्रति माह दी जाती है, और माता पिता को हर, हर महीने जो राशि दी जाती है वो दी जाती है दो हज़ार रुपये, ठीक है। यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपके पास सही उत्तर है। जो तो बच्चा है उसको तीन सौ रुपये प्रति माह दिया जाता है, जबकि के जो पेरेंट्स हैं उनको प्रति माह यानी कि हर महीने दिया जाता है दो हज़ार रुपये फोस्टर केयर योजना के अंतर्गत। Next question number twenty four, AIDS कौन से वायरस से फैलता है? तो दोस्तों एड्स फैलता है आपके एच आई वी से, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपके पास सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, महिला एवं बाल विकास निदेशक का क्या नाम है? तो महिला एवं बाल विकास जो निदेशक है उनका नाम है कृतिका कुल्हारी। ये भी आपके पास करंट अफेयर का क्वेश्चन है। Next question number twenty six, corona virus चीन के कौन से शहर में सबसे ज़्यादा फैला है? तो दोस्तों ये सबसे ज़्यादा फैला है वुहान शहर में। वुहान शहर से इसकी उत्पत्ति मानी जाती है। ऐसा माना जाता है कि चीन का जो वुहान शहर है यहीं से पूरे देश में, ठीक है, मतलब पूरे अंतर्राष्ट्र अंतर्राष्ट्र में आपके फैल गया है, ठीक है। Next question number twenty seven, Himachal Pradesh राज्य एड्स कंट्रोल सोसाइटी द्वारा प्रायोजित की जा रही महिलाओं को कौन सी योजना के अंतर्गत आईटीआई में प्रशिक्षण दिया जाता है, यानी कि ट्रेनिंग दी जाती है? तो इसका सही उत्तर है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन का सी, यानी विशेष महिला उत्थान योजना। विशेष महिला उत्थान योजना एक ऐसी योजना है जिसके अंतर्गत महिलाओं को आईटीआई में ट्रेनिंग दी जाती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, एक योजना है बेटी है अनमोल, जिसके अंतर्गत बीपीएल परिवार में जो जन्मी बेटी है उसको जमा की गई राशि 18 वर्ष की आयु होने पर उपरांत दी जाती है, ठीक। तो उस उक्त राशि को निम्न में से किन कारणों से नहीं दिया जा सकता है? तो इन चार ऑप्शन में से जिन कारणों से नहीं दिया जा सकता है तो वो है एक तो विवाह, बाल विवाह होने पर, यदि किसी लड़की की विवाह, यदि किसी लड़की का विवाह 18 वर्ष से पहले, सॉरी आज की हिसाब से देखा जाए तो ठीक है, 2020 की नीति के हिसाब से देखा जाए तो यदि किसी लड़की का विवाह 21 वर्ष से पहले हो जाता है तो उसको बेटी, बेटी जो अनमोल योजना है उसके अंतर्गत राशि नहीं दी जाती है। इसके अलावा यदि 18 वर्ष यानी कि 21 वर्ष आजकल मैच्योरिटी डेट को लागू किया गया है कि यदि 21 वर्ष से पहले किसी लड़की की मृत्यु हो जाती तो उस आधार पर भी उस लड़की को इस स्कीम का फायदा नहीं मिल पाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 29, विधवा पुनर्विवाह योजना के अंतर्गत पात्र दंपति की अधिकतम आयु कितनी होनी चाहिए? यानी कि एक विधवा विधवा पुनर्विवाह योजना है, ठीक है, यानी कि यदि कोई विधवा द्वारा शादी कर रही है, ठीक है, उसके अंतर्गत जो पात्र दंपति है उनकी अधिकतम आयु कितनी होनी चाहिए? यानी कोई विधवा है, लेडीज है, ठीक, वो दोबारा शादी कर रहे हैं, ठीक, और उसके जो पात्र हैं दंपति यानी कि पति पत्नी जिससे वो शादी करने जा रहे हैं, उनकी अधिकतम आयु कितनी होनी चाहिए, खुद की कितनी होनी चाहिए? तो 29 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि 50 वर्ष से कम होनी चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट, तब जाके जो विदर विधवा पुनर्विवाह योजना है इसको लागू किया जा सकता है। यदि किसी की एज 50 वर्ष से अधिक अधिक है, ठीक है, यदि किसी दंपति की एज 50 वर्ष से अधिक है तो विधवा पुनर्विवाह एक्ट को, योजना को लागू नहीं किया जा सकता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 30, विश्व यानी ग्लोबल हैंड वॉश डे कब मनाया जाता है? When is global hand wash day observed? Question number 30 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए 15 अक्टूबर को, यानी कि 15 अक्टूबर को world global hand wash day मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 31, महिला स्वयं रोजगार योजना के अंतर्गत पात्र महिलाएं को आत्मनिर्भर बनने के लिए कितनी वित्तीय राशि जारी की जाती है? एक स्कीम है महिला स्वयं रोजगार योजना, ठीक है, याद रखना एक स्कीम है महिला स्वयं रोजगार योजना, इसके अंतर्गत जो पात्र महिलाएं हैं, ये स्कीम महिलाओं के लिए है, ठीक है, उनको आत्मनिर्भर बनने के लिए कितनी राशि दी जाती है? तो उनको राशि दी जाती है 5000 रुपया, ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपके पास सही उत्तर है। Question number 32, E double C E का शाब्दिक अर्थ क्या है? तो ई डबल सी ई का शाब्दिक अर्थ है early childhood and care education, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपके पास सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर 33 है कि एक आंगनवाड़ी कार्यकर्ता यानी कि आंगनवाड़ी की जो मैडम है, जब किसी गृह भ्रमण यानी कि किसी हाउस टूर पे जाती है तो उस दौरान जो बच्चे की वृद्धि की निगरानी के बारे में माँ के साथ चर्चा की जाती है तो उसमें कौन कौन से तथ्य शामिल होने चाहिए? तो चारों के चारों तथ्य शामिल होने चाहिए, ठीक है। यानी कि जब बच्चे की वृद्धि के बारे में आप माँ के साथ चर्चा करते हो, डिस्कस करते हो, तो उसमें उसके बारे में उनको समझा समझाना चाहिए, ठीक है। दूसरी ये कि अगर किसी बच्चे का हाइट वेट सही चल रहा है एज के हिसाब से, ठीक है, तो उनकी सराहना करनी चाहिए। इसके बाद जो बच्चे का जो वृद्धि चार्ट है माँ को दिखा देना चाहिए और उसको उसके बारे में उनको गाइडलाइन करना चाहिए, ठीक है, कि इसमें इम्प्रूवमेंट लाने के लिए आप और क्या कर सकते हैं। Next question number thirty four, current affair का क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश बाल कल्याण परिषद की महासचिव कौन है? तो इसके महासचिव है Shrimati Payal Vaid. Next question number thirty five, Himachal Pradesh महिला आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो ये भी करंट अफेयर का क्वेश्चन है।
श्रीमती श्रीमती मंजुला नेगी जी, ठीक है। अब जाके 2022 आपने चेक करना है कि कौन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 36, महिला एवं बाल विकास निदेशालयों के अंतर्गत निम्न में से कौन सी महिला जिला कार्यक्रम अधिकारी नहीं है? बिपाशा भाटिया, ये भी आपके पास करंट अफेयर का क्वेश्चन है। नेक्स्ट, और आपने ये ध्यान रखना कि जो भी आपके पास करंट अफेयर के क्वेश्चन है ये चेंज होते रहते हैं। चेक करना है कि अब जो आयोग के कुछ अध्यक्ष बनाए गए हैं, ठीक है, अध्यक्ष उपाध्यक्ष है, जो सदस्य है वो किस तरह के हैं, उनका नाम क्या है, ठीक है। ये हर साल हर महीने आपके चेंज होते रहते हैं। अगला प्रश्न है कि 37 का, हमारे राज्यों में नवजात शिशुओं के लिंग अनुपात बढ़ाने हेतु गुड्डा गुड्डी बोर्ड यानी कि फ्लैक्स कहाँ पर लगाए गए हैं? तो उनको लगाया जाना चाहिए ग्राम पंचायत में, यानी कि आपकी पंचायत में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 38, महिला एवं बाल विकास के कार्यों की निगरानी हेतु गठित की गई जिला स्तरीय निगरानी एवं समीक्षा समिति के अध्यक्ष कौन है? तो वो है वाइस चेयरमैन यानी कि उपायुक्त, यानी ऑप्शन नंबर बी आपके पास सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 39, एक महिला की संस्थागत डिलीवरी के बाद घर आने पर आंगनवाड़ी कार्यकर्ता के द्वारा कौन से दिन उसका गृह भ्रमण करना चाहिए? यानी कि एक मान लो के लिए किसी एक लेडीज़ की गांव में डिलीवरी हो जाती है हॉस्पिटल में, ठीक है, और जब घर के लिए आ रहे हैं, ठीक है, घर आने पर आंगनवाड़ी कार्यकर्ता के दौरान कौन से दिन उसका गृह भ्रमण करना चाहिए? तो क्वेश्चन नंबर 39 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, पहले दिन, यानी कि जब आ रहे हैं उस दौरान ही उनका गृह भ्रमण करना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 40वां, एक नवजात शिशु को कब तक नहीं बदलना, सॉरी, एक नवजात शिशु को कब तक नहलाना नहीं चाहिए? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, 7 दिन तक। एक यानी कि नवजात शिशु के जब एक हफ्ते तक, यानी कि जब तक कि 7 दिन का नहीं हो जाता तब तक उसको नहलाना नहीं चाहिए। 7 दिन पूरा होने के बाद आप नवजात शिशु को नहला सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 41, पोषण अभियान विशेष रूप से किन लाभ भोगियों पर केंद्रित नहीं होता है? तो क्वेश्चन नंबर 41 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, युवाओं के लिए, ठीक है। जो पोषण अभियान है चलाया गया है गर्भवती महिलाएं, ठीक है, यानी कि जिनकी डिलीवरी होने वाली है। नेक्स्ट जो किशोरियाँ हैं, ठीक है, आपने चेक कर लेना है कि किशोरियों की एज कितनी है, ठीक है, मैक्सिमम कितनी और मिनिमम कितनी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 42, हिमाचल प्रदेश में जननी सुरक्षा योजना को किस विभाग के द्वारा कार्यान्वित किया जाता है? तो क्वेश्चन नंबर 42 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण के द्वारा, ठीक है, स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण के द्वारा हिमाचल प्रदेश में जननी एवं सुरक्षा योजना को कार्यान्वित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 43, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ एक योजना है, उसके अंतर्गत सन 2019 में, यानी कि 2019 की बात है, ये एक स्कीम है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, ठीक है, उसके अंतर्गत हिमाचल प्रदेश की जो मंडी है उसमें मनाए जाने वाले अंतर्राष्ट्रीय शिवरात्रि मेले, मेले के दौरान कितनी कन्याओं का पूजन किया गया था? 2019 की बात है, हिमाचल प्रदेश के मंडी में एक बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना के अंतर्गत मंडी में जो शिवरात्रि मेला लगा था उसमें पूजन किया गया था टोटल मिला के एक, एक हज़ार आठ कन्याओं का, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी आपके पास सही उत्तर है। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 44, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना के अंतर्गत हिमाचल प्रदेश के कौन से तीन जिलों को राष्ट्रीय स्तर पर भारत सरकार के द्वारा सम्मानित किया गया है? तो वो तो तीन जिले हैं, सिरमौर, शिमला और मंडी, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपके पास सही उत्तर है। सिरमौर, शिमला और मंडी में बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ योजना के अंतर्गत हिमा-, हिमाचल प्रदेश के जो तीन जिले अभी नाम बताए मैंने, वहाँ पर राष्ट्रीय स्तर पर भारत सरकार, सरकार के द्वारा उनको सम्मानित किया गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 45, आयोडीन मुख्य रूप से किस खाद्य पदार्थ में मिलाई जाती है? तो दोस्तों ये मिलाई जाती है नमक में, ठीक है। इसका एक एड भी आती है टीवी पर, आप चेक कर लेना है। क्वेश्चन नंबर 45 का राइट आंसर है ऑप्शन सी। नेक्स्ट, किस आयु वर्ग की किशोरियों को scheme for, scheme for adolescence girl बनाई गई है? तो किशोरियों के लिए एक स्कीम बनाई गई है किस एज के लिए, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 46 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, 11 से 14 साल की लड़कियों के लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 47, किस आयु वर्ग के बच्चों के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 यानी कि आरटीआई बनाया गया था? तो क्वेश्चन नंबर 47 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, 6 से 14 साल, यानी कि 6 से 14 साल तक की जो बच्चे हैं उनके लिए अनिवार्य एवं निःशुल्क शिक-, शिक्षा का प्रावधान किया गया था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 48, संवेदना माहवारी स्व-, स्वच्छता की ओर एक कदम कार्यक्रम था, ठीक है, जिसको जिला कुल्लू में दिसंबर 2019 को हिमाचल प्रदेश राज्य और रेड क्रॉस सोसाइटी की उपाध्यक्ष के द्वारा शुभारंभ किया गया था। इस उपाध्यक्ष का नाम क्या था? तो ये भी आपके पास करंट अफेयर का क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर है option number C, doctor Sadhana Thakur के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 49, हिमाचल प्रदेश में शिशु की मृत्यु के दो बड़े कारण कौन-कौन से हो सकते हैं? तो क्वेश्चन नंबर 49 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, शिशु की मृत्यु मैक्सिमम टाइम दस्त और निमोनिया के कारण होती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 50 ये है कि यदि आपको कोई गुमशुदा बच्चा या कोई ऐसा बच्चा मिलता है जिसका शोषण किया जा रहा है या कोई ऐसा बच्चा मिलता है जिसको ज़रूरत है इलाज की और देखभाल की, तो आप टोल फ्री एक नंबर बनाया गया है सरकार के द्वारा, उसको डायल कर सकते हैं। तो वो टोल फ्री नंबर है 1098, यानी 1098 को डायल करके ही आप उस ज़रूरतमंद बच्चे की हेल्प कर सकते हैं जिसको ज़रूरत है हेल्प की, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 51, कृमि मुक्ति के लिए 1 साल से 2 साल तक के बच्चे को एक दवाई दी जाती है एल्बेंडाजोल, ठीक, तो उसकी कितनी मात्रा दी जानी चाहिए? तो उसकी जो आधी गोली है वो दी जानी चाहिए कृमि मुक्ति के लिए 1 साल से 2 साल तक के बच्चों के लिए, ठीक है।
अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 52, पोषण अभियान के अंतर्गत नवजात शिशुओं में जो स्तनपान है उसका अवलोकन कौन और कैसे विषयों के बारे में किस मॉड्यूल में दर्शाया गया है? तो इसका आंसर है 52 का ऑप्शन नंबर डी, यानी कि मॉड्यूल 4 में बताया गया कि जो पोषण अभियान के अंतर्गत नवजात शिशु है उनके जो स्तनपान का जो अवलोक अवलोकन है, स्तनपान का जो ऑब्जर्व किया जाता है उसको कैसे और किस तरह से किया जाना है, उसके लिए एक मॉड्यूल बनाया गया है जिसका वर्णन किया गया है मॉड्यूल 4 में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 53, सशक्त महिला योजना की घोषणा हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री के द्वारा कौन से वित्त वर्ष के बजट भाषण में की गई थी? तो ये करंट अफेयर का क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, यानी 2018 से 19 के बीच में, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 54, निदेशालय महिला एवं बाल विकास हिमाचल प्रदेश कब अस्तित्व में आया था? तो दोस्तों ये अस्तित्व में आया था 2011 में। अगला प्रश्न है कि मुख्यमंत्री सेवा संकल्प टोल फ्री हेल्पलाइन बनाया गया है, तो वो क्या है, ठीक है। तो टोल फ्री नंबर है 1100 यानी 1100। वो एक मुख्यमंत्री सेवा संकल्प यो, यो एक स्कीम बनाई गई है, ठीक है। इस उस इसमें आपके पास एक टोल फ्री नंबर दिया गया, इसको डायल करके आप मुख्यमंत्री की सेवा ले सकते हैं, ठीक है। मुख्यमंत्री से आप सेवा ले सकते हैं, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 56, भारतीय दंड संहिता 1860 में संशोधन करने के उपरांत कौन सी धारा जोड़ी गई थी ताकि देश में दहेज के कारण बढ़ती हुई मौतों पर अंकुश लगाया जा सके और दोषियों को दंड दिया जा सके? तो वो धारा जो लगाई गई थी वो थी धारा 304 बी, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपके पास सही उत्तर रहने वाला है। नेक्स्ट, गर्भावस्था शिशुओं का जो लिंग परीक्षण है डिलीवरी पूर्व निदान तकनीक अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे के तहत कानून निदेश है, ठीक है, यानी कि निषेध है वो, ठीक है। तो यह कानून कब लागू किया गया था? तो इस कानून को लागू किया गया था 1 जनवरी उन्नीस सौ छियानवे को, यानी ऑप्शन नंबर ए आपके पास सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 58, बाल संरक्षण योजना के अंतर्गत किस आयु वर्ग के बच्चे को संस्थागत देख देख रेख प्रदान की जाती है? तो बाल संरक्षण योजना बनाई गई है सरकार के द्वारा, उसके अंतर्गत एक कुछ आयु रखी गई है कि उसके द्वारा बच्चों को देखभाल प्रदान की जाती है। तो वो आपके पास जो योजना है ये अठारह अठारह वर्ष तक के बच्चों के लिए है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपके पास सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 59, प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना के मुख्य उद्देश्य क्या है? तो दोस्तों प्रधानमंत्री जो मातृ वंदना एक योजना, एक स्कीम है, उसका मुख्य उद्देश्य है मजदूरी की क्षति के बदले राशि को प्रोत्साहन के रूप में देना, ठीक है। नेक्स्ट, जो प्रदान की प्रोत्साहन राशि है उससे गर्भवती महिला एवं स्तनपान करने वाली माताओं में स्वस्थ रहने के आचार में सुधार करना है, ठीक है। यानी कि option number C, A and B आपके पास दोनों सही रहने वाले हैं। नेक्स्ट, स्वस्थ जीवन जीने के लिए किस प्रकार के बर्तनों का प्रयोग नहीं करना चाहिए? तो दोस्तों स्वस्थ रहने के लिए आपके पास जिन बर्तनों का उपयोग नहीं करना चाहिए तो वो बर्तन है प्लास्टिक के बर्तन, ठीक है। प्लास्टिक के चाहे बर्तन है या कोई भी है, प्लास्टिक के कागज़ है, उनका यूज कम से कम करना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 61, घरेलू हिंसा की शिकार महिलाएं अपनी व्यथा किससे कह सकती है? आपके पास चार ऑप्शन दिए गए हैं, संरक्षण अधिकारी, ठीक है, या पुलिस अधिकारी या मजिस्ट्रेट या इनमें से सभी। तो आप क्या कर सकते हैं कि इन सभी के पास जा सकते हैं घरेलू हिंसा से संबंधित मामले को की शिकायत करने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 62, एनीमिया के क्या लक्षण है? एनीमिया के लक्षण है दोस्तों थकान होना, ठीक है, या कमजोरी का आना, या चिड़चिड़ापन आना, या कोई आपकी त्वचा का पीला पड़े आना, चक्कर आना और सांस का फूल जाना, यानी कि ये सभी के सभी आंसर आपके पास सही रहने वाले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 63, बाल संरक्षण योजना के अंतर्गत कौन सी समिति बच्चों की संस्थागत देखभाल हेतु प्रवेश के लिए अधिकृत है? एक बाल संरक्षण योजना है, उसके अंतर्गत एक कमेटी बनाई गई है जिसके अंतर्गत बच्चों को की देखभाल के लिए प्रवेश की अधिकृत किया जाता है। तो उस कमेटी का नाम था जिला बाल कल्याण समिति, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपके पास सही उत्तर रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 64, किशोर न्याय अधिनियम 2015, यानी कि एक अधिनियम बनाया गया था 2015 में जिसका नाम था किशोर न्याय अधिनियम, किशोरों से संबंधित था। यदि कोई किशोर यानी कोई बालक किसी कानून का उल्लंघन करता है तो उससे संबंधित जो मामला होता है उसको निपटाने के लिए एक कमेटी बनाई गई थी, उसका नाम था जे जे बोर्ड, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपके पास सही उत्तर है। नेक्स्ट, जनगणना 2011 के अनुसार हिमाचल प्रदेश में यदि लड़कों की संख्या 1000 है तो लड़कियां कितनी है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी 972, यानी दो हज़ार जनना 2011 जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश में 1000 लड़कों पर 972 लड़कियां हैं, ठीक है। एक रेशो निकाला गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 66, किसी प्रकार की हिंसा से पीड़ित महिला को अस्थायी रूप से कहाँ संरक्षण दिया जा सकता है? आपके पास चार ऑप्शन दिए गए हैं, वन स्टॉप सेंटर में, बालिका आश्रम में, अस्पताल में या ये सभी। तो क्वेश्चन नंबर 66 का राइट आंसर है option number A, one stop centre में। यदि किसी महिला को, ठीक है, यदि किसी महिला के साथ हिंसा, हिंसा वाली महिला कोई है, ठीक है, तो उनको अस्थायी रूप से यानी कि कुछ टाइम के लिए संरक्षण दिया जा सकता है वन स्टॉप सेंटर में, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 67, अन्नप्राशन कब करवाया जाता है? तो अन्नप्राशन करवाया जाता है दोस्तों छः माह के बच्चों को, ठीक है, जो छः महीने का बच्चा होता है उनके लिए होता है अन्नप्राशन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 68, एक बालिका की शादी की आयु कितनी होनी चाहिए? तो दोस्तों एक बालिका की शादी की आयु होनी चाहिए सिक्स, सिक्सटी एट का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए 18 वर्ष। परंतु एक नए नियम के अनुसार वर्तमान समय में देखा जाए 2022 में तो इसकी डेट बढ़ाकर कर दी गई है 21 वर्ष, यानी कि यदि 21 वर्ष की लड़की शादी करने लायक है, ठीक है, यानी कि यदि कोई लड़की 21 वर्ष की है तो वह शादी कर सकती है, ठीक है, कानून, कानूनी रूप से सही है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 69, हिमाचल प्रदेश का कौन सा जिला नीति आयोग द्वारा आकांक्षी जिला घोषित किया जा, किया गया है? तो 69 का राइट आंसर है option number A district Chamba को जिला नीति आयोग के द्वारा आकांक्षी जिला घोषित किया गया है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सत्तरवां, ठीक, पोषण अभियान को प्रथम चरण में हिमाचल प्रदेश के किन जिलों में चलाया गया था? तो पोषण अभियान को जो प्रथम चरण था, पहला जो स्टेप था, उसमें हिमाचल प्रदेश के कुछ एक जिले थे वहां पर चलाया गया था। तो वो जिले थे district Chamba, district Shimla, district Hamirpur और डिस्ट्रिक्ट सोलन, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपके पास सही उत्तर रहने वाला है। नेक्स्ट, किस आयु वर्ग के बच्चों की लंबाई को इन्फेंटोमीटर के द्वारा मापा जाता है? तो इन्फेंटोमीटर के द्वारा जिस आयु वर्ग के बच्चे को मापा जाता है तो वो आयु है 0 से 2 साल तक के बच्चे को, ठीक है। यदि कोई बच्चा जीरो, जीरो साल के यानी कि नवजात जन्मा है और अधिकतम आयु उसकी है 2 वर्ष, तो उनके लिए, उनको मापने के लिए, ठीक है, उनकी लंबाई को मापने के लिए एक मशीन का मशीन बनाई गई है, ठीक है, उनका उसका नाम है इन्फेंटोमीटर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 72, हिमाचल प्रदेश के सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्री कौन है? ये करंट अफेयर का क्वेश्चन है, तो इसके अधिकारिता मंत्री है इनमें से कोई नहीं, ठीक है, यानी कि ना तो राजीव सैजल है, ना राजीव बिंदल है और ना रामलाल मार्कंडे है, ठीक है। तो आपने पता करना है कि सन कि अभी 2022 में कौन है हिमाचल प्रदेश के सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्री। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 73, आयोडीन निम्न में से सर्वाधिक किस चीज़ में पाया जाता है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, शैवाल, मेथी, पालक या इनमें से कोई या, या इनमें से सभी में, ठीक है। तो 73 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए शैवाल, ठीक है। शैवाल में सबसे अधिक मात्रा में आपके पास आयोडीन नमक आयोडीन पाया जाता है, ठीक। नेक्स्ट, हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री ने वर्ष वित्त वर्ष 2020-21 के बजट में मिनी आंगनवाड़ी कार्यकर्ता के मानदेय में कितने रुपए की बढ़ोतरी की है? तो 74 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी 300 रुपए की बढ़ोतरी की है दो हज़ार इक्कीस, दो हज़ार बीस इक्कीस के बजट में, ठीक है। तो आपने ध्यान रखना है कि सन दो, जो 2022 है, ठीक है, वित्त वर्ष 2022 टू 23 है, इसमें आपके आंगनवाड़ी जो कार्यकर्ता है उनके मानदेय में कितनी बढ़ोतरी की गई है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 75, एक किशोरी को अनीमिया दूर करने के लिए नीली आयरन की गोली सप्ताह में कितनी बार लेनी चाहिए? तो दोस्तों उस लड़की को जो एनीमिया से पीड़ित है उसको एनीमिया को दूर करने के लिए एक नीले प्रकार की गोली दी जाती है, आयरन की गोली, ठीक है। तो उसे वह जितने सप्ताह में लेनी चाहिए तो वह एक, एक बार, ठीक है, सप्ताह में उस लड़की को एक बार लेना चाहिए उस दवाई को, नीली जो गोली होती है आयरन की, ठीक, उसको सप्ताह में कितनी बार लेना चाहिए दोस्तों? एक बार, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 76, किसी किशोरी को पहली बार माहवारी होने पर क्या कहते हैं? तो दोस्तों उसे कहते हैं मीना, मीनार्की, ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपके पास सही उत्तर है। यदि किसी किशोरी को पहली बार माहवारी होती है तो उसे कहते हैं menarche. Next question number 77, हमारे देश की उस महान सामाजिक कार्यकर्ता का नाम बताएं जिन्होंने वर्ष 1848 में पहला कन्या विद्यालय खोला। उस लेडी का नाम बताना जिसने 1848 में पहला कन्या विद्यालय खोला था और उन्होंने महिलाओं के अधिकारों के बारे में भी समाज को विभिन्न सामाजिक बुराइयों जैसे कि बाल विवाह, सती प्रथा के विरुद्ध इत्यादि के प्रति जागरूकता अभियान को चलाया था, जिस कारण रूढ़िवादी लोगों ने उनका विरोध किया था। तो उस लेडी का नाम था सावित्रीबाई फुले, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपके पास सही उत्तर है। सावित्रीबाई फुले ने 1848 में पहला कन्या विद्यालय खोला था भारत में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 78, हिमाचल प्रदेश में एम्स अस्पताल किस जिले में बनाया जाना प्रस्तावित है? ठीक है, 78 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, बिलासपुर में, ठीक है, बिलास-, बिलासपुर में एम्स अस्पताल बनाया जा रहा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 79, 79 क्वेश्चन क्या, क्या पूछ रहा है देख लो कि एक संयुक्त राष्ट्र संघ है यूएनओ, यानी कि यूएनओ के द्वारा किस वर्ष अंतर्राष्ट्रीय महिला वर्ष का नाम दिया था, ठीक है, किस वर्ष उनने जो अंतर्राष्ट्रीय महिला यूएन एक संस्था है जिन्होंने नाम दिया था अंतर्राष्ट्रीय महिला वर्ष, ठीक है। तो इस दौरान क्या हो गया था, 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस घोषित किया गया था। तो कौन सा, कौन सी सन थी, सन था जब उनने 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस घोषित किया, किया था यूएनओ के द्वारा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी 1975 में, यानी कि उन्नी-, 8 मार्च 1975 को यूएनओ यानी कि संयुक्त राष्ट्र संघ ने अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस घोषित किया था कि 8 मार्च को प्रत्येक वर्ष अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 80, महिला के प्रसव से लेकर 6 माह यानी कि 180 दिन तक रोजाना आईएफए की किस रंग की गोली खाना आवश्यक है? यदि कोई महिला है, ठीक है, उसकी डिलीवरी हो जाती है, डिलीवरी से लेकर 6 महीने तक रोजाना उसके गोली दी जाती है, ठीक है। तो आईएफए की गोली है वो किस रंग की होती है, उसको खाना अवश्य होता है। तो वो गोली है दोस्तों लाल रंग की, यानी कि ऑप्शन ए आपके पास सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 81, कौन सा रोग, सॉरी, कौन सा यौन रोग, यौन रोग लाइलाज है, ठीक है। तो 81 का राइट आंसर है option number C, AIDS. AIDS एक ऐसा रोग है जिसका इलाज नहीं होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 82, हिमाचल प्रदेश के प्रासंगिक विषयों पर आधारित ईसीसीई पाठ्यक्रम का क्या नाम है? तो दोस्तों उसका नाम है पहला प्रयास, ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपके पास सही उत्तर रहने वाला है। ईसीसी विश्व जो है उस पाठ्यक्रम का नाम है पहला प्रयास, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 83, भारतवर्ष में पोषण अभियान की शुरुआत प्रधानमंत्री के द्वारा 8 मार्च 2018 को झुंझुनू जिले से की गई थी। झुंझुनू जिले, झुंझुनू जो जिला है किस राज्य में स्थित है? भारत में क्या किया गया कि एक पोषण अभियान जब चलाया जा रहा था, ठीक है, तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 8 मार्च 2018 को एक झुंझुनू जिला है वहां पर इसकी शुरुआत की थी। तो 83 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, राजस्थान के झुंझुनू जिला में इसकी शुरुआत की गई थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 84, किस योजना के अंतर्गत लाभार्थी की पात्रता हेतु न्यूनतम या अधिकतम आयु सीमा जरूरी नहीं है? ठीक है, ऐसी कौन सी योजना है जिसके अंतर्गत जो अप्लाई करना चाहते हैं उनके लिए न्यूनतम और अधिकतम आयु सीमा निर्धारित नहीं की गई है? ठीक है, तो उस जो आपकी कमेटी बनाई गई है, योग योजना बनाया गया है, उस योजना का नाम है विधवा पुनर्वास, ठीक है, इसके लिए कोई सीमा निर्धारित नहीं की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 85, 85 क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि एक योजना है, ठीक है, उस योजना का नाम था जिसमें लाभार्थी को प्रशिक्षण के साथ छात्रवृत्ति भी दी जाती है। आपने चार ऑप्शन में से एक योजना का नाम बताना है कि जिसमें अप्लाई करने वाले को, लाभ पाने वाले को ट्रेनिंग के साथ साथ स्कॉलरशिप भी दी जाती है, ठीक है। तो 85 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि विशेष महिला उत्थान योजना। विशेष महिला उत्थान योजना एक ऐसी योजना है जिसमें ट्रेनिंग भी दी जाती है महिला को और साथ में स्कॉलरशिप भी दी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 86, हिमाचल प्रदेश का कौन सा जिला मुख्यालय सबसे ऊंचे शिखर पर स्थित है? तो दोस्तों वो है केलांग, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपके पास सही उत्तर है। हिमाचल प्रदेश के लाहौल स्पीति का जो जिला मुख्यालय केलांग है सबसे ऊंचे टॉप पर स्थित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 87, कुक्ती दरा लाहौल को किससे जोड़ता है? तो दोस्तों जो कुक्ती दरा है वो लाहौल को जोड़ता है भरमौर के साथ, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपके पास राइट आंसर है। कुक्ती दरा जो लाहौल को चंबा के भरमौर के साथ जोड़ता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 88, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में विशिष्ट गर्म पानी का स्रोत है? तो ये है दोस्तों डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में। डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में आपके मणिकर्ण हो गया, ठीक है। इसके अलावा डिस्ट्रिक्ट मंडी की बात की, डिस्ट्रिक्ट मंडी में गर्म पानी का चश्मा है, तत्ता पानी, ठीक है। इसके अलावा डिस्ट्रिक्ट शिमला की बात की, डिस्ट्रिक्ट शिमला में जो आपके गर्म पानी के जो कुछ एक स्रोत है, ठीक है, जैसे आपका ज्यूरी में है आपका अन्नू नाला, ठीक है, इस तरह का। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 89, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में चौहर घाटी स्थित है? तो दोस्तों जो चौहर घाटी आपके पड़ती है वो पड़ती है डिस्ट्रिक्ट मंडी में, ठीक है, यानी कि option number A right answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 90, ब्यास नदी का वैदिक नाम क्या है? तो दोस्तों ब्यास नदी का वैदिक नाम है अर्जिकिया और ब्यास संस्कृत नाम है Vipasha. Next question number 91, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में कराली झील स्थित है? तो दोस्तों डिस्ट्रिक्ट शिमला में कराली झील स्थित है, ठीक है। डिस्ट्रिक्ट शिमला में आपकी कराली झील पाई जाती है, एक फेमस झील है, याद रखना है आपने। क्वेश्चन नंबर 92, नादौन की लड़ाई कहलूर के राजा भीमचंद और अलीफ खान के नेतृत्व में मुगलों के बीच किस साल हुई थी? तो दोस्तों जो नादौन की लड़ाई हुई थी कहलूर यानी कि बिलासपुर के राजा भीमचंद और अलीफ खान के नेतृत्व में मुगलों के बीच, यानी कि जो बिलासपुर के राजा भीमचंद और मुगलों के बीच एक लड़ाई हुई थी नादौन की, नादौन की लड़ाई यानी कि जो हमीरपुर में हुई थी। 92 क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। यानी कि आपकी 1691 में इसकी लड़ाई हुई थी, क्या नादौन की लड़ाई भीमचंद और मुगलों के बीच में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 93, किस साल में हिमाचल प्रदेश मुख्य युक्त प्रांत बना? तो दोस्तों 1948 में हिमाचल प्रदेश मुख्य युक्त प्रांत बना था, ठीक। और हिमाचल प्रदेश 1956 में केंद्र प्रशासित प्रदेश बना था और उन्नीस सौ इक्यावन में हिमाचल प्रदेश को गोवा राज्यों का नेतृत्व दिया गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 94, हिमाचल प्रदेश में कुल कितने प्रशासनिक विभाग है? तो हिमाचल प्रदेश में कुल मिला के 3 ही प्रशासनिक विभाग है। 94 का राइट आंसर है option number B. Next question number 95, और याद रखना कौन कौन से हिमाचल प्रदेश में कुल 3 प्रशासनिक विभाग, एक तो आपका डिस्ट्रिक्ट मंडी हो गया, ठीक है, दूसरा डिस्ट्रिक्ट शिमला, तीसरा होगा डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा, ठीक है। यानी मंडी, शिमला, कांगड़ा आपके 3 प्रशासनिक विभाग है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 95, सिरमौर रियासत के संस्थापक कौन है? तो सिरमौर रियासत के जो संस्थापक हैं उनका नाम है या रिसालू, ठीक है। लेकिन एक बुक के हिसाब से देखा जाए तो बुक में दिए गए सुमस प्रकाश, ठीक है, सुमस प्रकाश ने सिरमौर रियासत की स्थापना की थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 96, UHL three hydro electric hydro electricity परियोजना की कार्यकारी एजेंसी कहाँ एजेंसी है, ठीक है, उसका नाम क्या है? तो 96 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, उसका नाम है HPSEB, यानी कि Himachal Pradesh state electricity board, ठीक है। नेक्स्ट 97 क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश तकनीकी विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों हिमाचल प्रदेश तकनीकी विश्वविद्यालय स्थित है आपके धर्मशाला में, यानी कि 97 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। सॉरी, जो आपके पास जो हिमाचल प्रदेश का तकनीकी, तकनीकी विश्वविद्यालय भी आपके हमीरपुर में है, याद रखना है हमीरपुर में आपका है टेक्निकल यूनिवर्सिटी, ठीक है। जबकि धर्मशाला की बात की जाए हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला में आपके है एच बी बोस, यानी कि Himachal Pradesh state education board, ठीक है। नेक्स्ट शिमला से पहली बैंक कौन सी थी? शिमला का जो पहली बैंक है, शिमला में जो पहला बैंक बनाया गया था उसका नाम क्या था? तो उसका नाम था अलायंस बैंक, ठीक है, यानी कि 98 का राइट आंसर है option number B. Next 99 question है, धरती है बलिदान की पुस्तक किसने लिखी थी? तो धरती है बलिदान की पुस्तक लिखी थी शांता कुमार ने, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपके पास सही उत्तर है। शांता कुमार आपके हिमाचल प्रदेश की सीएम भी रह चुके हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 100, भूरी सिंह म्यूजियम कहाँ स्थित है? तो दोस्तों भूरी सिंह जो म्यूजियम है वो स्थित है चंबा में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 101, सिंधु घाटी सभ्यता का मानचेस्टर किसे कहा जाता है? तो दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता का मानचेस्टर कहा जाता है लोथल को। लोथल पड़ता है आपके गुजरात में, ठीक है, गुजरात स्टेट में पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 102, महाभारत को किसने लिखा था? तो महाभारत को लिखने वाले जो व्यक्ति थे उनका नाम था ऋषि वेद व्यास, जबकि रामायण को लिखने वाले व्यक्ति थे वाल्मीकि। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 103, किसे द्वितीय अशोक के नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों कनिष्क को द्वितीय अशोक के नाम से जाना जाता है, क्योंकि जो कनिष्क और अशोक थे दोनों बौद्ध धर्म के अनुयायी थे, ठीक है। जो आपके राजा अशोक थे मौर्य सम्राट के शासक, ठीक है, मौर्य मौर्य वंश से संबंधित भी व्यक्ति, ये आपके हीनयान धर्म से संबंधित थे, जबकि आपके पास जो कनिष्क है ये बौद्ध धर्म के जो महायान शाखा थी उससे संबंधित थे। और कनिष्क के दौरान ही बौद्ध धर्म दो भागों में बट गया था, महायान और हीनयान, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 104, बृहदेश्वर मंदिर किस स्थान पर स्थित है? तो दोस्तों बृहदेश्वर मंदिर है आपके तंजोर में, तंजोर का अन्य नाम है तंजावुर, ठीक। इसकी स्थापना की थी राज राजेश्वर ने, चोल यानी कि चोल शासक है राज राजराज प्रथम, उनने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 105, पानी का पानीपत का जो प्रथम युद्ध था किसके बीच लड़ा गया था? तो पानीपत की प्रथम लड़ाई जो 1526 में हुई थी बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में हुई थी, जिसमें आपके पास बाबर ने विजय प्राप्त की थी, ठीक है, 1526 को लड़ाई हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 106, भारत का राष्ट्रीय गीत किसने बनाया था? तो भारत का जो राष्ट्रीय गीत है, ठीक है, तो दोस्तों उसका नाम है वंदे मातरम, तो इसको लिखा गया था बी सी चटर्जी यानी कि बंकिम चंद्र चटर्जी ने, जबकि भारत का राष्ट्रीय गान है जन गण मन, इसको लिखने वाले व्यक्ति थे रविंद्रनाथ टैगोर जी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 107, कथकली किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? तो कथकली नृत्य है केरल का, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपके पास सही उत्तर है। नेक्स्ट, लाल किला कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों लाल किला स्थित है आपके दिल्ली में, ठीक है। क्वेश्चन यानी कि क्वेश्चन नंबर 108 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट, और लाल किले की बात की जाए तो आपने कमेंट बॉक्स में लिखना है कि लाल किले को किसने लिखा था, ठीक है, बिल्कुल ईजी सा आंसर है इसका, ठीक है, मैक्सिमम को पता है। तो क्वेश्चन नंबर 109, सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो इन चार ऑप्शन में से सबसे बड़ा ग्रह है बृहस्पति, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपके पास राइट आंसर रहने वाला है। क्वेश्चन नंबर 109 का राइट आंसर है option number C. Next question number 110, उत्तरी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन कौन सा है? तो उत्तरी गोलार्ध में जो सबसे बड़ा दिन है वो है 21 जून, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपके पास राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 111, ग्रीन हाउस गैस कौन सी है? क्वेश्चन नंबर 111 का राइट आंसर है option number A carbon dioxide. Carbon dioxide आपके पास एक ग्रीन हाउस गैस है। क्वेश्चन नंबर 112, भारत और पाकिस्तान के बीच कौन सी सीमा रेखा है? तो, तो भारत और पाकिस्तान के बीच जो सीमा रेखा है उसका नाम है, क्वेश्चन नंबर 112 का आंसर है ऑप्शन नंबर ए रेडक्लिफ, ठीक है। भारत और पाकिस्तान के बीच जो सीमा रेखा है उसका नाम है दोस्तों रेडक्लिफ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 113, सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? तो सबसे बड़ा महासागर है प्रशांत महासागर, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपके पास सही उत्तर है। नेक्स्ट, नरोरा न्यूक्लियर जो पावर स्टेशन है किस राज्य में स्थित है? ठीक है, नरोरा जो न्यूक्लियर पावर स्टेशन है वो आपके है जिस स्टेट में, उस स्टेट का नाम है उत्तर प्रदेश, यानी कि यूपी। यूपी में आपका एक नरोरा न्यूक्लियर पावर स्टेशन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 115, इरुला किस राज्य की जनजाति है? तो दोस्तों इरुला जिस राज्य की जनजाति है उसका नाम है तमिलनाडु, यानी कि option number C. Next question number 116, Bharat के उपराष्ट्रपति बन, उपराष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी चाहिए होती है? तो दोस्तों भारत का उपराष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम आयु चाहिए होती है 35 वर्ष, ठीक है। यदि आपने भारत का राष्ट्रपति बनना है तो राष्ट्रपति बनने के लिए भी न्यूनतम आयु चाहिए होती है 35 वर्ष, जबकि भारत के प्रधानमंत्री बनने के लिए न्यूनतम आयु चाहिए होती है 25 वर्ष, और भारत का राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु चाहिए होती है 30 वर्ष, ठीक है। और मुख्यमंत्री बनने के लिए भी आपके पास 25 वर्ष की आयु होना बहुत जरूरी होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 117, लोकसभा का सामान्य कार्यकाल कितना है? तो लोकसभा का सामान्य कार्यकाल है 5 साल का। नेक्स्ट, और बात किया लोकसभा सदन की, लोकसभा सदन एक अस्थायी सदन है, ठीक है, इसको भंग भी किया जा सकता है। जबकि बात की जाए राज्यसभा की, राज्यसभा राज्यसभा सदन एक स्थायी सदन है, ठीक है, ये भंग नहीं होता, जबकि इसके सदस्य बार बार 2 साल के बाद चेंज होते रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 118, 118 क्वेश्चन क्या पूछ रहा है देख लो, किसे सार्वजनिक धन का अभिभावक कहा गया है? तो दोस्तों आपका जो कंप्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल है उसको कहा गया है, मतलब यानी कि सीएजी को आपके सार्वजनिक धन का अभिभावक कहा गया है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपके पास राइट आंसर है। नेक्स्ट, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग कौन सा आयोग है? क्या है वह संवैधानिक है, सांविधिक मंडल है, असांविधिक मंडल है, या इनमें से कोई नहीं है? तो दोस्तों 119 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग है एक सांविधिक मंडल, ऑप्शन नंबर बी आपके पास सही उत्तर है। नेक्स्ट, कौन सी केंद्रीय बैंक है? तो दोस्तों आरबीआई एक सेंट्रल बैंक है, इसकी स्थापना 1 अप्रैल 1935 को की गई थी, ठीक है। आरबीआई का पूरा नाम है reserve bank of India. Next, क्वेश्चन नंबर 121, विश्व के किस देश ने सबसे पहले कुटुंब नियोजन को अपनाया था? तो 121 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, भारत ने सबसे पहले कुटुंब नियोजन को अपनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 122, शीशा क्या है? क्या शीशा एक समतल दर्पण है, उत्तल दर्पण है, अवतल दर्पण है या इनमें से कोई भी दर्पण नहीं है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, शीशा एक है समतल दर्पण यानी कि प्लेन मिरर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 123, पीतल मिश्र धातु किसकी है? तो पीतल धातु किस धातु से मिलकर बनी होती है? तो ये धातु जिस धातु से मिलकर बनी होती है पीतल धातु, उसका नाम है तांबा और जस्ता, ठीक है। तांबा और जस्ता को मिलाकर ही पीतल धातु का निर्माण किया जाता है। नेक्स्ट, और जबकि बात की है तांबे और टीन, तांबे और टीन को मिलाकर कांस्य को बनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 124, ट्यूबरक्लोसिस किसके द्वारा होता है? तो ट्यूबरक्लोसिस जिसके द्वारा होता है उसका नाम है विक्टोरिया, ठीक है, सॉरी बैक्टीरिया, बैक्टीरिया के कारण ही ट्यूबरक्लोसिस होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 125, ये आपके पास रीजनिंग का क्वेश्चन है। यदि शब्द L E A D E R को 20 13 9 12 13 26 के रूप में कोडित किया जाता है तो आप एल I G S T यानी लाइट को कैसे लिखेंगे, ठीक है। तो आपने खुद चेक कर लेना है, इसका मैं आपके पास आंसर बता देता हूँ। 125 का राइट आंसर ऑप्शन नंबर सी, 20 21 20 17 15 16 28, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 126, श्रेणी पूर्ण कीजिए, A Z Y, E X W, I V U. तो इसका राइट आंसर है option number A M T S, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आपने चेक करना है कि जैसे ए और ई के बीच में कितना गैप है, सबसे पहले ये देखना है, ठीक है। ए और बी, ए के बीच में चेक करना है, फिर आपके बाद ई और आई के बीच गैप चेक करना है। इसके बाद जितना गैप ई और आई के बीच है, ए और ई के बीच है, उस हिसाब से आपने चेक करना है कि इसके बाद कौन सा शब्द सबसे पहले आएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 127, किस राज्य द्वारा वृक्षारोपण को बढ़ावा देने के लिए हाल ही में प्यार का पौधा अभियान शुरू किया गया था? तो इसकी शुरुआत की गई थी दोस्तों बिहार राज्यों के द्वारा। ये आपका करंट अफेयर का क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 128, किस भारतीय खिलाड़ी को अंतर्राष्ट्रीय हॉकी फेडरेशन के द्वारा हाल ही में यानी कि 2019 के लिए प्लेयर ऑफ द ईयर के रूप में घोषित किया गया है? तो क्वेश्चन नंबर 128 का राइट आंसर है option number A Manpreet Singh को। करंट अफेयर का क्वेश्चन है भी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 129, भारतीय मूल के प्रथम कवि सुनाक हाल ही में किस देश के वित्त मंत्री बने? 129 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। ये भी आपके पास करंट अफेयर का क्वेश्चन है जो कि द्वारा नहीं पूछे जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 130, करेक्टली स्पेल्ड वर्ड्स is, ठीक है। इन चार ऑप्शन में से गवर्नमेंट की कौन सी राइट स्पेलिंग है? तो 130 का आंसर है ऑप्शन नंबर डी। गवर्नमेंट की जो सही स्पेलिंग है वो है G O V E R N M E N T, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 131, It is dash a useful book, तो इसका राइट आंसर है 131 का ऑप्शन नंबर ए, यानी it is a useful book, यह एक यूजफुल बुक है, ठीक है। यानी कि आपके पास इसमें क्या देख लो आपने क्या चेक करना है, यू तो इसमें एक बार वॉवल है, जबकि जो साउंड आ रही है साउंड आपके पास आ रही है कॉन्सोनेंट की, तो इसके साथ क्या लगना है, ए लगना है, ठीक है। यदि आपके पास साउंड, आपकी जो साउंड भी आती है, ठीक है, प्रोनाउंसिएशन भी आपका वॉवल में ही होता है, तो आपके पास यहाँ पे एन लगना था, ठीक है। Next question number 132, antonym of repel is, तो 132 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। कॉन्सेंट्रेट, कॉन्सेंट्रेट आपके इंटरव्यू में है रिपेल का, ठीक है। कॉन्सेंट्रेट यहाँ की ध्यान को केंद्रित करना, जबकि रिपेल का अर्थ है ध्यान को भटकाने के हिसाब से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 133, घोड़े बेचकर सोने का क्या अर्थ है? मुहा का मुहावरा है, घोड़े बेचकर सोने का अर्थ है दोस्तों निश्चित को सोना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 133 का राइट आंसर है option number D. Next question number 134, चंद्र का पर्यायवाची क्या है? तो दोस्तों चंद्र का पर्यायवाची है ऑप्शन नंबर डी सुधाकर, ठीक है। चंद्रमा यानी सुधाकर को कहते हैं, इसके अलावा चांद भी हो गया, ठीक है। नेक्स्ट, देवासुर में समास क्या है? तो देवासुर में समास है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी द्वंद्व समास, ठीक है। 135 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी देवासुर है आपका एक द्वंद्व समास, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 136, समेकित बाल विकास सेवा योजना की शुरुआत हिमाचल प्रदेश में कब की गई थी? तो समेकित जो बाल विकास सेवा योजना है उसकी शुरुआत हिमाचल प्रदेश में की गई थी दोस्तों 2 अक्टूबर 1975 को, यानी कि option number A right answer है। नेक्स्ट, प्रायोगिक तौर पर समेकित बाल विकास सेवाओं की शुरुआत हमारे देश में कुल 33 खंडों में हुई है। इनमें से हिमाचल प्रदेश में भी एक जनजातीय खंड है जिसकी योजना की गई थी, उसका नाम क्या है? तो 137 का right answer option number D, यानी कि पू में इसकी शुरुआत की गई थी, ठीक है। किसकी? तो दोस्तों समेकित जो बाल विकास सेवाएं की योजना है उसकी शुरुआत हिमाचल प्रदेश के पू में भी की गई थी, जो एक ट्राइबल एरिया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 138, भारतवर्ष में समेकित बाल विकास सेवाओं की शुरुआत किस पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत की गई थी? समेकित बाल विकास योजना की शुरुआत 1975 में की गई, तो उस टाइम उस समय कौन सी पंचवर्षीय योजना चली थी? तो 138 का राइट आंसर ऑप्शन नंबर सी, यानी कि पांचवी पंचवर्षीय योजना के दौरान की गई थी। अगला प्रश्न है एक सौ उनतालीस, वर्तमान में मुख्यमंत्री कन्यादान योजना के अंतर्गत लाभ अभ्यर्थियों को कितनी अनुदान राशि दी जाती है? तो एक सौ उनतालीस का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि इक्यावन हज़ार राशि दी जाती है मुख्यमंत्री कन्यादान योजना के अंतर्गत। तो आपने चेक करना कि सन 2022 में इसकी राशि राशि बढ़ा दी गई है कि या उतनी रखी गई है, ठीक है, कि चेंज भी होती रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 140, ICDS में बच्चों के वजन वृद्धि पर निगरानी के लिए एक नई वृद्धि निगरानी चार्टर किस नए वृद्धि मानकों पर आधारित है? तो 140 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, विश्व स्वास्थ्य संस्था मानक 2006 के अंतर्गत, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 141, माहवारी के दौरान नैपकिन बदलने एवं शौच जाने के बाद अपने शरीर यानी गुप्तांग को किस प्रकार अच्छी तरह धोएं ताकि संक्रमण से बचा जा सके, ठीक है। 141 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 142, विटामिन सी कौन से फल में सबसे अधिक मात्रा में पाई जाती है? दोस्तों विटामिन ई चार ऑप्शन में से सबसे अधिक मात्रा में जो पाई जाती है पाई जाती है आंवला में। ऑप्शन नंबर सी आपके पास सही उत्तर है 142 का। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 143, निम्न दर्शाई गई कौन सी हरे पत्तेदार सब्जी में सबसे अधिक मात्रा में लौह तत्व पाया जाता है? तो दोस्तों इन चार ऑप्शन में से सबसे अधिक मात्रा में लौह तत्व पाया जाता है चौलाई में। ऑप्शन नंबर ए आपके पास सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 144, हमारी हड्डियों और दांतों की मजबूती के लिए कौन से खनिज पदार्थ की आवश्यकता होती है? तो दोस्तों कैल्शियम की आवश्यकता होती है, यानी कि 144 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि हमारी जो हड्डियां और दांत होते हैं उसको मजबूती प्रदान करने के लिए कैल्शियम का होना बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट 145, हमारी स्वस्थ आंखों व त्वचा तथा शिशुओं के विकास के लिए कौन सी विटामिन अति आवश्यक मानी जाती है? यानी हमारी जो आंखें हैं, त्वचा है और शिशु का विकास है, उसके लिए जो विटामिन आवश्यक मानी जाती है तो उस विटामिन का नाम है विटामिन ए, ठीक है। यानी आंख को स्वस्थ रखने के लिए विटामिन ए बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 146, भारत की जो जनगणना हुई थी 2011 में, उसके अनुसार हिमाचल प्रदेश में सबसे कम लिंग अनुपात महिलाएं प्रति हजार पुरुष किस जिले में पाया जाता है? ठीक है, तो सबसे कम लिंग अनुपात कौन से जिले में 2011 के अनुसार पाया गया था? तो 140 का राइट आंसर है option number B, district Kinnaur में सबसे कम लिंग अनुपात पाया गया था, ठीक है, महिलाओं का पुरुषों पर, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 147, एक महिला की गर्भधारण की औसत अवधि उसकी अंतिम माहवारी की शुरुआत वाले दिन से गिनते हुए कितने दिनों में की होती है? ठीक है, यानी कि एक महिला है, ठीक है, गर्भधारण की औसत अवधि उसकी अंतिम माहवारी की शुरुआत वाले कौन से दिन से गिना को जाता है? ठीक है, एक सौ सैंतालीस का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, 280 दिन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 148, महिलाओं के प्रसव की संभावित तिथि यानी कि महिलाओं की डिलीवरी की जो एक एक्सपेक्टेड डेट डॉक्टर के द्वारा दी गई है, ठीक है, एक संभावना है कि उस तारीख को डिलीवरी होनी है, तो उससे कितने समय पहले प्रसव हो जाने से को पूरा प्रसव कहा जाएगा, ठीक है। 148 का राइट आंसर ऑप्शन नंबर सी, यानी तीन सप्ताह पहले को पूरा प्रसव यानी कि प्री मैच्योर डिलीवरी कहा जाता है। तीन सप्ताह पहले अगर डिलीवरी हो जाती है संभावित तिथि से तो उसे कहते हैं तीन सप्ताह पहले यानी कि मैच्योर डिलीवरी, ठीक है। Next pre mature delivery. Next question number एक सौ उनचास, एक स्वस्थ महिला का हीमोग्लोबिन यानी कि एचबी का स्तर कितना होना चाहिए? तो दोस्तों एक स्वस्थ जो महिला है उसका हीमोग्लोबिन का जो स्तर है, हीमोग्लोबिन का जो स्तर है वो होना चाहिए बारह ग्राम, यानी कि option number C right answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एक सौ पचास, हिमाचल प्रदेश में समेकित बाल विकास योजना के किस विभाग के द्वारा चलाई जा रही है? तो दोस्तों हिमाचल प्रदेश में जो समेकित बाल विकास परियोजना है उसको जिस विभाग के द्वारा चलाया जा रहा है उस योजना, उस विभाग का नाम है सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 151, एक आंगनवाड़ी केंद्र में एक वर्ष के दौरान कम से कम कितने दिन पूरक पोषाहार का वितरण जरूरी है? यानी कि आंगनवाड़ी केंद्र है वहाँ पे एक साल के दौरान कम से कम कितने दिन पूरक पोषाहार का देना बहुत ज़रूरी होता है? तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं साल में, तो एक साल में से कितने बार आपको एक पूरक पोषाहार का देना बहुत ज़रूरी होता है? तो एक सौ इक्यावन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, तीन सौ पैंसठ में से तीन सौ दिन आपका पास पोषक पोषाहार का देना बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 152, जन्म के समय एक स्वस्थ नवजात शिशु का वजन कितना होना चाहिए? तो दोस्तों यदि हाल ही में कोई बच्चा जन्म जिसने लिया है, ठीक है, उसका जो वजन स्टार्टिंग में होना चाहिए वो होना चाहिए बत्तीस सौ पचास ग्राम, ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपके पास राइट आंसर है। नेक्स्ट एक सौ तिरपन क्वेश्चन है, स्तनपान, स्तनपान सप्ताह कब मनाया जाता है? तो दोस्तों जो स्तनपान सप्ताह है उसको मनाया जाता है एक अगस्त से सात अगस्त के बीच में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 154, हिमाचल प्रदेश में घरेलू हिंसा अधिनियम 2005 के अनुसार किसे संरक्षण अधिकारी बनाया गया है? तो दोस्तों हिमाचल प्रदेश में घरेलू हिंसा अधिनियम जो 2005 है उसके अनुसार संरक्षण अधिकारी बनाया गया है ICDS पर्यवेक्षक को, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपके पास सही उत्तर है, यानी कि जो ICDS के सुपरवाइजर होते हैं उनके बनाया गया है घरेलू हिंसा अधिनियम के अंतर्गत संरक्षण अधिकारी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 155, सीवीई का अभिप्राय क्या है, यानी कि सीबीई का फुल फॉर्म क्या है? तो सीबीई का फुल फॉर्म है कम्युनिटी बेस्ड इवेंट्स, ठीक है, इवेंट्स, ठीक है। तो सीबीई का फुल फॉर्म है community based events. Next question number 156, जन्म के समय माता तथा कन्या शिशु के प्रति समाज के नकारात्मक रवैये को बदलने के उद्देश्य से बेटी एक अनमोल योजना चलाई जा रही है, जिसके अंतर्गत बीपीएल परिवार में जन्म लेने वाली अधिकतम कितनी बालिकाओं को बालिकाओं के नाम पर बारह हज़ार रुपये की राशि जमा करवाई जाती है। तो एक सौ छप्पन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि दो बालिकाओं को। जो बेटी एक अनमोल योजना है, घर में एक बीपीएल परिवार का कोई सदस्य, कोई बीपीएल परिवार का सदस्य है किसी गांव में, ठीक है, उनकी जो दो लड़कियां हैं उनके लिए एक योजना चलाई जा रही है जिसका नाम है बेटी अनमोल योजना। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 156, बालिका दिवस को कब मनाया जाता है? तो दोस्तों बालिका दिवस को मनाया जाता है 24 जनवरी को, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपके पास राइट आंसर है। Next question number 158, Mother Teresa मातृ संबल योजना के अंतर्गत असहाय या निराश्रित या परित्यक्ता या तलाकशुदा औरतों को जिनकी वार्षिक आय पैंतीस हजार रुपये या उससे कम है, कि कितने बच्चों को अठारह वर्ष की आयु का हो जाने तक प्रतिवर्ष छः हज़ार रुपये दिए जाता है? तो एक सौ अट्ठावन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, दो बच्चों को दिया जाता है, ठीक है। ये एक स्कीम जो है मदर टेरेसा मातृ संबल योजना है, ये भी आपके जो स्कीम है ये दो बच्चों के लिए है, ठीक है, एक परिवार में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 159, दो वर्ष तक की आयु के बच्चे का औसतन कितना प्रतिशत बौद्धिक विकास हो जाता है? दो साल तक के बच्चे का जो औसतन विकास है, बौद्धिक विकास कितना हो जाता है दो साल तक के बच्चे का? तो 159 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, पचहत्तर से अस्सी परसेंट इसका विकास हो जाता है दो वर्ष की आयु के बच्चे का औसतन, ठीक है, मेंटली जो डेवलपमेंट होता है। नेक्स्ट, जिला कुल्लू में 19 जनवरी 2020 को पल्स पोलियो अभियान के दौरान एक आंगनवाड़ी कार्यकर्ता की फिसल कर गहरी खाई में मृत्यु हो गई थी, ठीक है, उसका संबंध किस बाल विकास परियोजना से था? 160 का राइट आंसर है option number C, Banjar, district Kullu के बंजार की एक लेडी थी जो आंगनवाड़ी कार्यकर्ता थी, उनका पैर फिसल जाने के कारण दो हज़ार बीस में मौत हो गई थी, ठीक है, जो एक आंगनवाड़ी से संबंधित थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 161, पोक्सो एक्ट किससे संबंधित माना जाता है? दोस्तों पोक्सो एक्ट संबंधित माना जाता है बच्चों से, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपके पास सही उत्तर है। पोक्सो एक, पोक्सो एक्ट एक बच्चों से संबंधित एक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 162, यदि किसी बालक बच्चे के साथ किसी भी प्रकार का यौन शोषण होता है तो आरोपी को किस कानून के अंतर्गत सजा का प्रावधान किया गया है? तो दोस्तों पोक्सो एक्ट 2012 के अंतर्गत यदि किसी बालक या बच्चे के साथ किसी प्रकार का यौन शोषण होता है तो आरोपी को पोक्सो एक्ट 2012 के अंतर्गत सजा दी जाती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 163, सशक्त महिला योजना किस विभाग के द्वारा चलाई जा रही है? तो दोस्तों सशक्त महिला योजना जो चलाई जा रही है उस विभाग का नाम है सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग, ठीक है। सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग के अंतर्गत बहुत सी सारी योजना चलाई जा रही है जो महिलाओं से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 164, सघन मिशन इंद्रधनुष योजना के अंतर्गत टीकाकरण से वंचित किस आयु वर्ग के बच्चे को लाभान्वित किया जाता है? क्वेश्चन नंबर 164 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, 0 से 2 साल तक के बच्चे को। एक स्कीम है जिसका नाम है सघन मिशन इंद्रधनुष योजना, जो कि टीकाकरण से संबंधित है। उसके अंदर ये कोई बच्चा बच जाता है जिसको टीका नहीं लगा है, ठीक है, उसकी एज, जिसकी एज 0 से 2 साल तक है, उसको सघन मिशन इंद्रधनुष योजना के अंतर्गत टीकाकरण किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 165,  ICDS के अंतर्गत निम्न में से कौन से लाभार्थी है? 165 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, 0 से 6 साल तक के बच्चे ICDS के अंतर्गत आते हैं, गर्भवती महिलाएं और धात्री माताएं, ये सभी के सभी आपके ICDS के अंतर्गत आते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपके पास सही उत्तर है। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 166, भारत सरकार के महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के द्वारा अम्ब्रेला ICDS के अंतर्गत निम्न में से कौन सी सेवाएं प्रदान नहीं की जा रही है? तो इन चार ऑप्शन में से एक जो क्वेश्चन के पूछ रहा है देख लो, एक भारत सरकार के द्वारा एक महिला एवं बाल विकास मंत्रालय है उसके द्वारा अम्ब्रेला ICDS के अंतर्गत कौन सी सेवा प्रदान की नहीं आ रही, नहीं की जा रही है, तो उसका नाम है मनरेगा योजना, ठीक है। इसके अलावा आंगनवाड़ी सेवा योजना, शिशु बाल नगरी, ठीक है, और CAG यानी कि किशोरियों के लिए योजना या बाल संरक्षण योजना अम्ब्रेला ICDS के अंतर्गत चलाई जा रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 167, चाय और कॉफ़ी में मौजूद कौन सा पदार्थ भोजन के लौह तत्व के अवशोषण में बाधा डालता है यानी हानि पहुंचाता है, ठीक है, इसलिए खाने के साथ साथ चाय या कॉफ़ी नहीं पीनी चाहिए। 167 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए टेनिन, यानी चाय और कॉफ़ी में आपके पास टेनिन पदार्थ मौजूद होता है, ठीक है, जो आपका क्या करता है कि खाने के साथ नहीं लेना चाहिए कि ये आपके पास एक हानि पहुंचाता है, ठीक है, एक एसिड एसिड बना लेता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 168, हिमाचल प्रदेश सरकार के द्वारा महिलाओं की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए गुड़िया हेल्पलाइन के अंतर्गत कौन से टोल फ्री नंबर की शुरुआत की गई है? 168 का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी 1515, ठीक है, यानी एक टोल फ्री नंबर है 1515, ठीक। यदि एक इसके अंतर्गत क्या किया गया कि यदि कोई महिला को सुरक्षा सुरक्षा दिलानी है, ठीक है, तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं कि गुड़िया एक हेल्पलाइन बनाएगी है, उसको डायल करके आप हेल्प को जारी कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 169, सुकन्या समृद्ध योजना के अंतर्गत कम से कम कितनी राशि से लाभार्थी का खाता खोला जा सकता है? एक सौ उनहत्तर का राइट आंसर ऑप्शन नंबर बी ढाई सौ रुपये। यानी एक योजना है सुकन्या समृद्धि योजना, ये लड़की से संबंधित है, उसके अंतर्गत कम से कम ढाई सौ रुपये तक का जो खाता है खोला जा सकता है। ढाई सौ रुपये तक का खाता सुकन्या समृद्धि योजना के अंतर्गत खोला जा सकता है किसी लड़की के नाम, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 171, यही लास्ट क्वेश्चन है आपके पास। हिमाचल प्रदेश में ग्रामीण क्षेत्र में एक आंगनवाड़ी केंद्र खोलने हेतु कितनी जनसंख्या का होना आवश्यक है? तो दोस्तों एक किसी हिमाचल प्रदेश में किसी एक ग्रामीण किसी गांव में एक आंगनवाड़ी खोलने के लिए टोटल जनसंख्या माना जाता है कि 300 जनसंख्या, ठीक है। यानी किसी एरिया में आंगनवाड़ी को खोलना है तो उसके अंतर्गत 300 जनसंख्या होना बहुत ज़रूरी है। यदि किसी एरिया में 300 से कम जनसंख्या है तो उस एरिया में आपका पास आंगनवाड़ी नहीं खोली जा सकती है, ठीक है। धन्यवाद।